कि बुरे कर्म को करो स्वाहा, बुरे विचारों को करो स्वाहा और बुरी आदतों को करो स्वाहा। तब जीवन रूपी यज्ञ का शुद्धिकरण होता है। फिर जब भगवान ने कहा, प्रजापिता ब्रह्मा ने कल्प के आदि में यज्ञ सहित प्रजा को रच कर कहा कि इस यज्ञ के द्वारा तुम वृद्धि को प्राप्त करो। कौन सा यज्ञ रचा? ये जीवन रूपी यज्ञ को शुद्ध करने के लिए तो ज्ञान यज्ञ रचा। ये जैसे ज्ञान यज्ञ है। और ज्ञान यज्ञ रचकर कहा कि इस ज्ञान के माध्यम से ही तुम वृद्धि को प्राप्त करो, यानी जीवन में उन्नति को प्राप्त करो। इस ज्ञान यज्ञ के द्वारा तुम्हारा अनिष्ट नहीं होगा। आप सुबह से सुन रहे हैं, उसमें अनिष्ट नहीं है। विनाश रहित इष्ट संबंधी कामना की पूर्ति करेगा। इस यज्ञ के द्वारा देवताओं की उन्नति करो, यानी जीवन के अंदर तन मन धन को सही दिशा में लगाते हुए अपने जीवन में दैवी संस्कारों की वृद्धि करो। और वे दैवी संस्कार, वो दैवी प्रकृति तुम्हारी उन्नति करेगा। कितनी सुंदर बात। एक एक बात, एक एक शब्द जब समझ में आता है, स्पष्ट होता जाता है, उसका रहस्य उद्घाटन होता है कि जीवन रूपी यज्ञ को किस तरह ज्ञानाग्नि के माध्यम से शुद्ध करने की बात कही गई है। और फिर बहुत सुंदर बात कही भगवान ने आगे कि अन्न की उत्पत्ति वृष्टि से होती है, वृष्टि यज्ञ से होती है, यज्ञ कर्मों से उत्पन्न होने वाला और पूर्ण होता है, कर्म वेदों से उत्पन्न होता है और वो वेदों का ज्ञान अविनाशी परमात्मा ज्ञान सागर से प्राप्त होता है। सोचने की बात है कि अगर युद्ध का मैदान है कुरुक्षेत्र का, दो घड़ी के लिए वही समझ ले, तो युद्ध के मैदान में खेती-बाड़ी की बातें क्यों करेगा भगवान? कि भाई अन्न की उत्पत्ति करनी है, खेती-बाड़ी की बात है ना, तो वृष्टि चाहिए और वृष्टि नहीं हो रही तो यज्ञ करना पड़ता है। इसीलिए जब भी वृष्टि नहीं होती लोग हवन यज्ञ शुरू कर देते हैं खेतों में और वहां सारे वेदों को रख करके वेदों की भी परिक्रमा कराते हैं। गीता में भगवान ने कहा है, लेकिन जैसे मैंने कहा भगवान कभी ग्रॉस लेवल पर बात नहीं करते हैं, बड़े सूक्ष्म स्तर पर भगवान ने बात कही है।
अन्न की उत्पत्ति यानी मन को जो हेल्दी नरिशमेंट चाहिए विचारों का, अच्छे विचारों का, क्योंकि मन का खुराक क्या है? अच्छे विचार। तो अच्छे विचारों का जो खुराक चाहिए, नरिशमेंट चाहिए, उसके लिए वृष्टि जरूरी है। वृष्टि यानी कृपा वृष्टि, कृपा जरूरी है। और वृष्टि कब होगी? दुआएं कब प्राप्त होती है? जब ये जीवन रूपी यज्ञ शुद्ध होता है, जब अच्छे कर्म करते हैं तो स्वतः लोगों के दिल से दुआएं निकलती है, कृपा वृष्टि होने लगती है, ईश्वर की भी और मनुष्य की भी। तो जीवन रूपी यज्ञ शुद्ध कैसे होगा? तो का कर्मों से उत्पन्न होने वाला और कर्मों से ही पूर्ण होता है, माना कर्म अच्छा होना चाहिए। और अच्छा कर्म करने के लिए ज्ञान, वेद, वेदों में क्या है? ज्ञान है, ज्ञान चाहिए। और ज्ञान का सोर्स क्या है? परमात्मा। तो ये बात भगवान अर्जुन को स्पष्ट कर रहे हैं कि ये जीवन के संघर्ष में विजयी होने के लिए तुम जीवन में अच्छे कर्म करो। हर अर्जुन को यही शिक्षा दिया जा रहा है, क्योंकि आज नेगेटिविटी का प्रभाव इतना अधिक है दुनिया के अंदर, नकारात्मकता के प्रभाव में जब व्यक्ति आ जाते हैं तो जीवन रूपी यज्ञ ही अशुद्ध हो गया है। इसीलिए और शास्त्रों में भी, रामायण के अंदर भी ये बात दिखाई है कि जब ऋषि मुनि यज्ञ करते थे तो उस यज्ञ के अंदर असुर हड्डियां डालते थे। आज मनुष्य भी ये जीवन रूपी यज्ञ के अंदर हड्डियां ही तो डालता है। अशुद्ध भोजन करके क्या डाल रहा है, क्या कर रहा है? हड्डियां डालता है कि नहीं डालता है? हाँ, नॉनवेज जब स्वीकार करता है तो ये हड्डियां ही तो डालता है। तो ये जीवन रूपी यज्ञ अशुद्ध होता है कि नहीं होता है? तो इसीलिए भगवान कहते हैं, या शास्त्रों में भी ये बात आई कि जब ऋषि मुनि हवन करते थे तो असुरों ने हड्डियां डाली और यज्ञ को अशुद्ध किया। और जो आज मनुष्य हर रोज अपने जीवन रूपी यज्ञ को अशुद्ध करता है, वो हड्डियां डाल डाल करके क्या कर रहा है?
अशुद्ध ही तो कर रहा है। इसीलिए कहा कि अन्न की उत्पत्ति, जो हेल्दी नरिशमेंट चाहिए, अब यज्ञ ही अशुद्ध हो गया तो वहाँ शुद्ध विचार भी कहाँ से आएँगे? जैसा अन्न वैसा मन, तो मन के अंदर हेल्दी नरिशमेंट कहाँ से होगा? इसीलिए दिन प्रतिदिन व्यक्ति के मन की स्थिति इतनी नर्वसनेस, डिप्रेशन की ओर आगे बढ़ रही है। मन शुद्ध ही नहीं है, अशुद्ध है, तो अशुद्ध विचार मन को डिप्रेस नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? उन्नति की ओर थोड़ी ले जाएँगे। बहुत सुंदर एक दृष्टांत याद आता है मुझे। एक बार एक महात्मा जी थे और महात्मा जी ने अपनी कुटिया एक राज्य की सीमा के बाहर बनाई और वहाँ बड़े प्यार से रह रहे थे, अपनी साधना में लीन होते थे। उस राज्य से जो भी लोग आते थे या जाते थे, स्वाभाविक है कि जब महात्मा जी को देखते थे तो प्रणाम करते थे, और महात्मा जी की नजर अगर गई उन लोगों के ऊपर तो आशीर्वाद का हाथ ऊपर कर देते थे। बड़े सिद्ध महात्मा थे और सिद्ध होने के कारण जो भी लोग प्रणाम करते थे और उनका आशीर्वाद का हाथ ऊपर हो जाता था, उनकी हर मनोकामना या तकलीफें या जो भी प्रॉब्लम्स होते थे सॉल्व हो जाते थे। किसी को कोई बीमारी होती थी, किसी को कोई प्रॉब्लम होता था, जीवन में मुश्किलातें होती थी, उनकी सुलझ जाती थी महात्मा जी के आशीर्वाद से ही। तो नेचुरल है कि जो लोग वहाँ से आते थे राज्य में बातें तो करेंगे, अड़ोसी पड़ोसी को सुनाना शुरू करते कि राज्य की सीमा के बाहर जो महात्मा जी रह रहे हैं बड़े सिद्ध हैं, उसका आशीर्वाद जिसको मिल जाए उसकी सारी मुश्किलें तकलीफें दूर हो जाती है। तो धीरे धीरे लोग आने लगे आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। और महात्मा जी अगर साधना में होते थे तो खड़े रहते थे, घंटों खड़े रहते थे, और जैसे ही उनके नेत्र खुलते थे, प्रणाम करते थे, महात्मा जी का हाथ ऊपर होता था, आशीर्वाद दे देते, वो बड़े खुश होकर के जाते थे और सचमुच उनके प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाते थे। धीरे धीरे ये बात आग की तरफ फैलने लगी सारे राज्य में, और ये बात राजा के कान तक आई कि राज्य की सीमा के बाहर कोई महात्मा जी रहते हैं, बड़े सिद्ध है और उनका आशीर्वाद जिसको मिल जाए उसकी सारी तकलीफें समाप्त हो जाएंगी। तो राजा ने सोचा कि ऐसा महात्मा फिर राज्य की सीमा के बाहर क्यों रह रहा है, उसको तो अंदर आके रहना चाहिए। अगर अंदर आकर रहेंगे, लोगों की तकलीफों को दूर करेंगे, लोग सुखी हो जाएंगे, तो कर भी ज्यादा मिलेगा। आसक्ति आई उसके मन में, लालच आई। तो राजा ने अपने मंत्री को बुलाकर कहा कि राज्य की सीमा के बाहर एक महात्मा जी रह रहे हैं, बड़े सिद्ध है, उनके पास आप जाइए मेरा संदेशा लेकर के, और उन्हें कहिए कि आप राज्य की सीमा के बाहर नहीं रहो, अंदर आकर रहो। उसके लिए आपको जो भूमि चाहिए, जितनी भूमि चाहिए, हम उपलब्ध करा देंगे। और उस भूमि पर आश्रम बनाने के लिए जितनी सोना मोहर चाहिए वो भी दे देंगे। मंत्री जी गए राजा का संदेश लेकर के महात्मा जी के पास, और महात्मा जी से कहा बड़ी विनम्रता से हाथ जोड़ करके कि हे महात्मन, हमारे अन्नदाता का ये निवेदन है कि आप राज्य की सीमा के बाहर नहीं रहो, अंदर आकर रहो। उसके लिए आपको जो भूमि चाहिए, जितनी भूमि चाहिए, हम उपलब्ध करा देंगे। और उस भूमि पर आश्रम बनाने के लिए जितनी सोना मोहर चाहिए वो भी दे देंगे। आप प्रजा का दुख दूर करिए, यही हमारी भावना है। जैसे ही उन्होंने राजा का ये संदेश दिया, महात्मा जी मुस्कुराए, अंतर्ज्ञानी थे, समझ गए, कहा ठहरो, और अपनी कुटिया में गए। कुटिया में जाकर अपना कमंडल लेकर बाहर आए और मंत्री जी से कहा चले। कहा कहाँ? कहा राजा के पास, वो भूमि दान दे रहे हैं ना, सोना मोहरे दे रहे हैं, चलते हैं, कौन सी भूमि देते हैं। अब मंत्री जी ने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना जल्दी महात्मा जी तैयार हो जाएंगे। उन्होंने सैनिकों को आगे भेज दिया संदेश लेकर के, राजा को कहो कि महात्मा जी पधार रहे हैं।
राजा ने बड़े धूमधाम से स्वागत की सारी तैयारी की और स्वागत की सारी तैयारी के साथ जब खड़े थे, महात्मा जी जैसे पधारे, धूमधाम से स्वागत करते हुए उनको अंदर ले आए राजमहल में, आसन ग्रहण करवाया और उसके बाद हाथ जोड़ करके विनम्रता के साथ निवेदन किया कि महात्मा जी आज से आप बाहर नहीं रहेंगे, राज्य की सीमा के अंदर रहेंगे, जो भी भूमि चाहिए आप सिलेक्ट कर लो और उस पर आश्रम बनाने के लिए जितनी सोना मोहर चाहिए ना वो भी हम देने के लिए तैयार हैं। महात्मा जी ने अपना कमंडल उठाया और कहा ये कमंडल भर के सोना मोहर दे दो। अब जैसे ही कमंडल राजा ने उठाया तो देखा कि कमंडल इतना गंदा था, इतने जाले उसमें लगे हुए थे, बदबू आ रही थी। अब उस पात्र के अंदर सोना मोहर कैसे डाले? तो राजा ने अपने दास दासियों को बुलाकर कहा ये पात्र साफ करो, अच्छी तरह साफ करना। दास दासियों ने अच्छी तरह से पात्र साफ किया, साफ करके ले आए। राजा ने अपने सिल्क के कपड़े से उस पात्र को पोंछा और उसमें सोना मोहर भरी। सोचा कि अब तो महात्मा जी के आशीर्वादों की वृष्टि होने लगेगी, खूब आशीर्वाद मिलेंगे। परंतु महात्मा जी मौन हो गए, कुछ भी नहीं कहा। बड़ा आश्चर्य हुआ राजा को, इतनी सोना मोहर दे दी फिर भी आशीर्वाद नहीं मिला। आखिर राजा ने कह ही डाला, महात्मा जी आपके कृपा वृष्टि हो जाए। फिर भी महात्मा जी मौन रहे, कुछ नहीं कहा। दोबारा कहा, हे महात्मन आपके आशीर्वाद प्राप्त हो जाए। तब महात्मा जी ने कहा, पहले पात्र को साफ करो। राजा ने कहा, मैं समझा नहीं। कहा, जिस तरह ये पात्र गंदा था और इस गंदे पात्र के अंदर आपने सोना मोहर नहीं डाली, ठीक इसी तरह आशीर्वाद भी अमूल्य है, इनवैल्यूएबल है। आशीर्वाद को प्राप्त करने के लिए पहले मन का पात्र साफ होना चाहिए। मन के अंदर अनेक प्रकार के लालच हो और उस लालच के कारण ये सोना मोहर तुम मुझे दान कर रहे हो। पात्र ही अगर गंदा है तो आशीर्वाद की प्राप्ति नहीं होती है। और यही बात भगवान अर्जुन को भी समझाना चाहते हैं कि जीवन के अंदर अच्छे विचार कहां पनपते हैं। अगर मन का पात्र गंदा होगा तो उसमें अच्छे विचार की खुराक प्राप्त नहीं होगी।